प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम प्रेजेंट टेंस में has have का प्रयोग सीखेंगे। has have के प्रयोग में हिंदी वाक्य में क्या होता है कि पास या रखना शब्द आता है। पहचान इसकी यही है कि पास शब्द आएगा या रखना शब्द आएगा। इसमें he she it singular name के साथ हैज़ का प्रयोग, I we you they plural name के साथ हैव का प्रयोग होता है। जैसे हमें मिला अफर्मेटिव सेंटेंस स्वीकारात्मक वाक्य में कि मेरे पास कंप्यूटर है, तो मेरे का सब्जेक्ट जो बनेगा वो आई हो जाएगा। आई के साथ हैव लगता है। यहाँ हम देखेंगे आई के साथ हमें हैव का प्रयोग करना है। अब कंप्यूटर है का मतलब I have a computer, C O M P U T E R, तो हमारा बना I have a computer. तुम्हारे पास किताब है, तो यू, यू के साथ फिर have, you have a book, B double O K. हम लोगों के पास एक घोड़ा है, तो we have घोड़ा का horse, we have a horse, H O R S E. गाय को एक पूंछ होती है, अर्थात गाय के पास एक पूंछ होती है, तो अ काऊ हैज, चूँकि ये हमारा सिंगुलर है काऊ, इसलिए हैज लगा। अब उसके बाद a tail, T A I L, tail means पूंछ, तो उसके पास एक घर है, तो उसके का मतलब या तो ही लिख सकते हैं या सी, और सिंगुलर है इसलिए has. A house, H O U S E. मेरी माँ के पास तीन थैले हैं, तो यहाँ बन जाएगा my mother, singular है इसलिए हैज। तीन थैले का मतलब T H R double E B A G S, three bags.
अगला आएंगे निगेटिव। निगेटिव में सबसे पहले हमारा सब्जेक्ट होगा, फिर हैज़ not have not होगा। यानी इसका जो रूल है वो है पहले सब्जेक्ट, फिर has have, फिर अगला है नॉट, फिर जिस वस्तु का होना पाया जाए यानी ऑब्जेक्ट, वस्तु। मेरे पास कंप्यूटर नहीं है, इसका मतलब आई हैव कोई कंप्यूटर नहीं है, तो no computer, I have not a computer, P U T E R. अगला है तुम्हारे पास किताब नहीं है, तो you have not a book. अगला है हम लोगों के पास एक घोड़ा नहीं है, तो we have not a horse. अगला है गाय को दो पूंछ नहीं होती है, तो a cow has not two T W O tail. दो पूंछ का प्लूरल हो गया इसलिए टेल्स बना। उसके पास घर नहीं है तो बन जाएगा ही आर सी हैज। घर नहीं है तो नो हाउस या लिख सकते हैं not a house. और कोई नहीं है, कोई नहीं आने पर वहाँ पर नो लगेगा। मेरी माँ के पास तीन थैले नहीं हैं। My mother singular है इसलिए has not three bags, B A G S. अब अगला है इसी का इंट्रागेटिव, has have पहले हो जाएगा। तो क्या मेरे पास कंप्यूटर है, तो आई के अनुसार हैव लगता है, तो पहले हैव आई अ कंप्यूटर।
अगला है, क्या तुम्हारे पास किताब नहीं है? तो have, H A V E, तुम्हारे का you, have you, किताब नहीं है। क्या तुम्हारे पास किताब है? Have you a book, question mark. क्या गाय को एक पूंछ होती है? तो गाय माने हैज, सॉरी एक ऊपर है तीसरा। क्या हम लोगों के पास एक घोड़ा है? तो हम लोग के लिए have we a horse. तो गाय सिंगुलर है इसलिए has a cow, has a cow a tail. क्या उसके पास एक घर है? तो has he or she a house. क्या मेरी माँ के पास तीन थैले हैं? तो माँ अकेली है इसलिए has my mother, has my mother T H R double E three bags. अगला है इंट्रागेटिव, जिसमें पहले has have लगेगा और निगेटिव भी है इसलिए सब्जेक्ट के बाद नॉट भी लगेगा। क्या मेरे पास कंप्यूटर नहीं है? तो मेरे पास के अनुसार have I not a computer. अगला है, क्या तुम्हारे पास किताब नहीं है? तो तुम्हारे के लिए यानी यू के लिए पहले have you not a book.
क्वेश्चन मार्क। क्या हम लोगों के पास एक घोड़ा नहीं है? तो have we not a horse, H O R S E. अगला है, क्या गाय को एक पूंछ नहीं होती है? तो गाय के लिए has a cow, has a cow not a tail. अगला है, क्या उसके पास घर नहीं है? तो बन जाएगा has he or she not a house. क्या मेरी माँ के पास, तो has my mother not three bikes. Thanks for watching. इस तरह के और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें तथा इस वीडियो को लाइक करें।